नमस्कार बच्चो प्रश्णावली 8.1 का 9 प्रश्ण आज हम करने जा रहे हैं कक्षा 10 देखे प्रश्ण है त्रिभूज A, B, C में जिसका कोण भी समकोण है यदि 10 A बराबर 1 बटा रूट 3 है तो निम्न लिखित के मान ग्यात कीजिए तो देखे बच्चो यह एक समकोण त्रिभूज है और कोण B समकोण है तो A हम यहाँ लिख लेते हैं C यहाँ लिख लेते हैं इसके हिसाब से A कोण यहाँ आगया अधार के साथ तो 10 A है 1 बटा रूट 3 एक बटा रूट 3 और आपको पता है 10 का फार्बूला होता है प्रपेंडिकुलर बटा बेस तो इससे प्रपेंडिकुलर आ गया एक और बेस आ गया रूट 3 बच्चो रूट से डरना नहीं है ठीक है बच्चो रूट से डरना नहीं है अभी भी हलोगा तो सबसे पहले बच्चो पहले स्टैक से हमें दो साइडे पता लगी और हम पाइथा गोरस प्रमय से तीसरी भूजा पता करेंगे यही हम सभी प्रशनों में करते आए हैं तो आ हाइपोतीनूस स्केयर बेस स्केयर पलसuesta ४र्पेंडिकुलर स्केयर की हाइपोतीन है एसी एसी का होल स्केयर बराबर depending बेस unity इस इसका होल स्केयर पलसhelm end का एग एक का होल किर ये देखां बचार empieza और एक का स्केयर हो जाएगा 1 इने चार तो वह निया गया 3 किसका स्क्वेर होगा 2 का स्क्वेर से स्क्वेर कट गया हमारे पास आ गया AC ब्राबर दो अब यही वैलियू Caráबर 2 हम यहाल लिखतेंगें अब बच्चों हमें निकालनी है sin A cos C plus cos C sin A की value तो आएए बच्चों ध्यान से देखना इसको ज़रा ध्यान से देखना सबसे पहले cos C भी हमें चाहिए इसलिए हम इस त्रिभुष को घुमा कर भी देखेंगे B यहीं रहेगा C यहां के बजाए नीचे आ जाएगा और A यहां के बजाए उपर चाल जाएगा अब A B कितना है root 3 तो जहां A B है वहां root 3 लिखना है यहां नहीं root 3 की यहां नीचे root 3 है तो यहां root 3 No A B की लंबाई root 3 है तो A B है अब भी यहां आ गया तो A B के साथ लिख दो रूप दी B C है एक B C अब नीचे चला गया तो एक A C दो है A C को दो ही रहने देना है ठीक है बच्चो अब जो प्रश्ण है वह मैं लिख रहा हूँ प्रश्ण है Sine A Cos C Plus Cos Sorry हमने थोड़ा सा प्रश्ण है गलत लिख दिया है ये Cos C Sine A नहीं है ये Cos A Sine C है तो Cos A Sine C इसकी वैल्यू हमें निकाल गी है ध्यान से देखना बच्चो पूरे ध्यान से देखना है अब आपने Sine A A का मतलब वह त्रिबूज लेना जिसमें अधार के साथ A हो तो बताओ अधार के साथ A कहां है उपर के नीचे उपर है अधार के साथ A तो Sine A के लिए यह लेंगे Sine A Sine होता है perpendicular बटा hypotenuse perpendicular है 1 hypotenuse है 2 Sine A होगा 1 बटा 2 बीच में कोई निशान नहीं है यानि गुना है Cos C C यानि जहां C अधार के साथ है तो ये वाला त्रिबूज Cos C Cos होता है base upon hypotenuse base है 1 hypotenuse है 2 तो Cos C हो जाएगा 1 बटा 2 ये दोनों आपस में गुना हो रहे थे इनको हम एक ब्रैकेट में रख लेते हैं बीच में निशान है प्लस का अगली ब्रैकेट में हम इन दोनों के गुनाश को रख लेंगे अब आगे है Cos A Cos A के लिए बेटाओ फिर से हम ये त्रिबूज लेंगे क्योंकि अधार के साथ A उपर वाले त्रिबूज में है Cos A Cos का फार्मूला होता है बेस अपन हाइपोटिन्यूज तो रूट तीन बटा हाइपोटिन्यूज है दो बीच में कोई निशान नहीं है यानि गुना का निशान है साइन सी साइन सी के लिए वह त्रिबूज लेंगे जहां अधार के साथ अधार है ये इसके साथ सी होगा तो वो है यह वाला त्रिबूज साइन सी साइन होता है प्रपेंडिकुलर बटा हाइपोटिन्यूज प्रपेंडिकुलर है रूट तीन बटा हाइपोटिन्यूज है 1 गुणा 1, 1 बटा 2 गुणा 2, 4 प्लस, रूट 3 गुणा रूट 3 होता है 3 बटा 2 गुणा 2 होगा 4, अब ये बन गया 1 बटा 4 प्लस 3 बटा 4, इसे हल कर लो, चार और 4 का लगुत्तम 4 4 को 4 से भाग किया 1 1 गुना 1 एक फ्लस 4 को 4 से भाग किया 1 1 गुना 3 3 तो यह भी आ ग्या 1 प्लस 3 4 बटा 4 4 से 4 कर जाएगा 4 एकम 4 तो उत्तर आ ग्या है 1 उत्तर आ ग्या है 1 तो बच्चों देखा आपने प्रश्ण था, 10 दे बराबर 1 बटा रूट 3, तो रूट 3 जब हमने यहां लिखा तो कई बच्चे यह ऐसे ही डर जाते हैं फिर हमें निकालना था, sin A into cos C plus cos A into sin C, तो बच्चे देखके प्रश्ण को डर जाते हैं प्रंतु हमने जब step by step step by step step by step इस प्रेशन को किया है तो हमारा उत्तर कितना सरल आया है एक इसका मतलब यह प्रेशन सरल था सिरफ देखने में थोड़ा सा आपको मुश्किल या confusing लग रहा था तो बच्चो आशा करता हूं हमारी यह मिनत आपको अच्छी लगी होगी कीजेगा और है आशा करता हूं इस विडियो के माध्यां से आपको इस प्रेशन का यह भाग अच्छे से समझाया होगा इस प्रशनावली के अन्य प्रशनों को अच्छे से समझने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वहाँ पर अन्य प्रशनों के समझ सकते हैं धन्यवाद बच्चो